हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे कड़क तलावा गोश्त, बहुत ही सिंपल और आसानी से तरीक़ा। ये आपके घर के इंग्रेडिएंट्स भी होंगे। मैं ली हूँ पाव किलो का गोश्त। अच्छा उसको वॉश करके उसमें डाला है वन ग्लास वाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट टू स्पून्स, नमक स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून हल्दी। और अब हम इसे चूल्हे पे चढ़ा देंगे। हमें गोश्त को अच्छा गलाना है। ये देखिए हमारा काफ़ी हद तक पानी कम हो चुका है। हमें अच्छा से पूरा पानी सुखाना है। ये हो चुका है, पूरा पानी सूख चुका है, पूरा पानी ख़त्म हो चुका है। देखिए आप, अब हम डालेंगे इसमें तेल थ्री स्पून, बड़े से चम्मच से ले चुकी हूँ मैं तेल। और हम इसे कड़क अच्छा तलेंगे। मैं ये सिर्फ सिंपल तलावा गोश्त हैदराबादी का बतला रही हूँ ना, इसमें कोथिमीर, करियप्पा, हरी मिर्ची कुछ नहीं है, सिंपल सा है। इसे हमें अच्छा से कड़क करना है। ये देखिए हमारा गोश्त कैसा हो चुका है, देखिए देख सकते हैं आप। अब हम लास्ट में डालेंगे वन स्पून लाल मिर्च, इसे हिलाएंगे। और ये रेडी हो चुका है हमारा लाल तलावा गोश्त, कड़क तलावा गोश्त हैदराबादी। अगर मेरी चैनल की रेसिपी अच्छी लगे तो like and subscribe my channel.